हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सबका nikunj boutique में। स्लीव्स का डिज़ाइन बना रहे हैं, उसके लिए हमने इस तरह से फोर फोल्ड कपड़ा लिया है, दो फोल्ड ऊपर और दो फोल्ड ये इस तरह से। दस इंच की चौड़ाई ले रही हूँ और पंद्रह इंच जो है इसकी लंबाई रख रही हूँ। सोलह से सत्रह इंच तक ये तैयार बनेगा। तो इस तरह से तीन इंच या साढ़े तीन इंच इस तरह से हम आर्म होल की कटाई कर देंगे और इसको इस तरह तिरछा मिलाएंगे और बाजू की शेप डाल देंगे इस पर। टोटल ये दस इंच है, तो यहाँ से साढ़े आठ इंच मेरी फिटिंग का निशान आएगा, तो मैंने ये निशान लगा दिया है और इस तरह शेप लगा देंगे बाजू की। आ, पीछे से ये इस, इस तरह रहेगा और आगे से जितनी आपकी मोहरी है उसमें डेढ़ से दो इंच आप एक्स्ट्रा मिला देंगे। इस तरह मैं आठ इंच ले रही हूँ आगे से विद मार्जिन, और इसको मिला के अब इसको हम कट कर देंगे। पंद्रह इंच टोटल मैंने इसको स्लीव्स को लंबाई में कट किया है। तो उसके बाद हम लेंगे उरेबी पट्टी। तो इस तरह बचे हुए कपड़े में से मैंने उरेबी पट्टियाँ निकाली हैं, डेढ़ इंच चौड़ाई रहेगी उरेबी पट्टी की, और इस तरह कट करके अब इनको स्टिच कर लेंगे। बिल्कुल एक पैर की सिलाई मैं इस पे लगा रही हूँ, पतली डोरी बनाएंगे। इसके साथ ही हम बनाएंगे नॉर्मल चौड़ी डोरी, जो कि मैंने मैचिंग का कपड़ा लिया है क्रीम कलर का। ये बनने के बाद इस तरह से ये क्रीम कलर का कपड़ा लिया है, दो इंच करीब ये चौड़ा है। तो इस तरह से इसकी जो ये जो हमारा कपड़ा है ये बिल्कुल सीधा है, ये उरेबी कपड़ा नहीं है। इसकी मैं जो चौड़ाई रखूँगी वो थोड़ी ज़्यादा रखूँगी डोरी की। तो इस तरह आधे इंच से थोड़ा सा कम रखना है हमने और इस तरह से इसको स्टिच कर लेना। देखिए देखिए इतना हमने इसकी चौड़ाई रखनी है। तो इस तरह धागे में फोर फोल्ड मैंने इस तरह से धागा ले लिया है सुई में और इसको इस तरह एक जगह हमने स्टिच करके और अंदर की तरफ डाल दिया है। डोरी निकालने के बहुत सारे अपने अपने तरीके हैं, तो मैं नॉर्मल तरीके से ऐसे इसको डोरी को निकालती हूँ। ये स्ट्रेट वाली डोरी दिखा रही हूँ और ये भी पट्टी जनरली सब निकाल लेते हैं, तो ये हम सीधे कपड़े पे हम निकाल रहे हैं, तो इसलिए इसको दिखा रही हूँ। धीरे धीरे इस तरह से टर्न कर लेना है हमने और जो डोरी है हमारी निकल के तैयार हो जाएगी। दोनों डोरियों को हमने निकाल के रेडी कर लेना है। ये देखिए इस तरह से मैंने दो तरह की डोरी निकाल ली है। अब हमने एक पेपर लेना है और पेपर पे इस तरह से निशान लगा लेना है। बीच में मैं डेढ़ इंच के गैप पे इस तरह से एक नॉर्मल निशान लगाया है। बाहर की तरफ एक से डेढ़ इंच आप रख सकते हैं, कम से कम एक इंच होना चाहिए पेपर। और इसके बाद जो अंदर का गैप है वो डेढ़ इंच रख रही हूँ इस तरह। और यहाँ पे भी ये स्ट्रेट निशान लगा लेंगे।
और बाजू की जितनी हमारी मोहरी है उतना इसको रखेंगे। एक्स्ट्रा को मैं हटा दे रही हूँ जो पेपर है उसको। और डोरियाँ हमने जो कलरफुल वाली हैं डोरियाँ इस तरह से जितने डेढ़ इंच में आ रही हैं और विद मार्जिन, तो करीब दो से ढाई इंच की जो लंबाई है उसमें डोरी को इस तरह से कट कर लेना है। छोटे छोटे डोरी को कट कर लेंगे। अब हमने लगाना है डेढ़ इंच के जो गैप है उसमें, और जो हमने डोरी का गैप रखना है वो मैं आधा इंच का रखूँगी। इस तरह से जो मेरी सेम बाजू वाली कलर की हैं वो मैं पहले लगा रही हूँ, क्रीम कलर वाली डोरी का इस्तेमाल बाद में करेंगे। ये देखिए नज़दीक से थोड़ा दिखाती हूँ। और करीब आधा आधा इंच का जो है गैप मैंने इस तरह रखा है इसमें। सभी डोरियों को इसी तरह लगा लेंगे और दूसरी तरफ भी सेम हमने इसी तरीके से लगाना है, बिल्कुल सीधा रखते हुए और स्टिच लगा देंगे। और जो सिलाई हमने लगानी है, जो नीचे की तरफ हमने निशान लगाए थे उसी पे लगानी है। और जो एक्स्ट्रा हमारा फैब्रिक और ये था जो पेपर था उसको हमने कट कर लिया है। अब बाजू को रख, बाजू के बिल्कुल ऊपर रखेंगे और सिलाई हमने वहाँ लगानी है जहाँ पे ऑलरेडी सिलाई हमारी हो रखी है, उसके ऊपर ही हमने सिलाई लगानी है। इस तरह से सिलाई के ऊपर लगाएंगे। और जो बाजू है वो हमारी सीधी है और जो हमने डोरी लगाई है वो उल्टा रखा था। और अब इसको सीधा करके एक पैर की सिलाई लगा देंगे बिल्कुल किनारे से। ये देखिए अब हमने आगे की तरफ पट्टी लगानी है, तो पट्टी इस तरह से लेंगे। डेढ़ से दो इंच आपकी कम से कम होनी चाहिए। ये मेरे पास चौड़ी पट्टी है, मैंने ये करीब तीन इंच ज़रूरी है, आपके पास तीन इंच सॉरी तीन इंच पट्टी होनी चाहिए। और इस तरह से मैंने इसको डबल फोल्ड लिया है और इसको पलट दिया है। और जो हमने सिलाई ऑलरेडी लगा रखी है उसी सिलाई के ऊपर इसको रख के सिलना है। इस तरह रखेंगे और एक सिलाई जो ऑलरेडी सिलाई लगी हुई है उसके ऊपर इस तरह लगाते रहेंगे। तीन इंच हमने चौड़ी लेनी है, पट्टी को डबल फोल्ड ले लिया है, डबल फोल्ड करके सिलाई लगा रही हूँ। अब हमने इसको पलटना है। अब देखिए इस तरह से पलट के इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे, ये इस तरह, और मार्जिन जो है अंदर की तरफ चला जाएगा। अब हमने सिलाई बिल्कुल उसी के ऊपर लगानी है जो ऑलरेडी हमारी सिलाई लगी थी पलटने पलटने के बाद भी। और इस तरह से दोनों बाजू को हम बना के तैयार कर लेंगे। और अब हम जो ये पेपर अब हमारे पास जो बचा हुआ है अंदर की तरफ उसको हटा देंगे। अब हमने ये डोरी लेनी है, डोरी को थोड़ा आयरन कर लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। बिल्कुल किनारे पे इसको इस तरह स्टिच कर देंगे।
बिल्कुल स्टार्टिंग पे डोरी को इस तरह स्टिच कर लेंगे। अब हमने निकाल लेना है डोरी को। अब हमने इस तरह से इसके साथ टर्न करना है। ये देखिए ऊपर से लेंगे और अंदर की तरफ से धागे वगैरह हटा देती हूँ। ये देखिए ऊपर से लेंगे डोरी को और अंदर की तरफ से इस तरह से और निकाल देंगे इस तरह से। फिर हमने इसी तरीके से लेना है, डोरी को ऊपर से लाएंगे और ढीला नहीं रखना है डोरी को, बिल्कुल उतना ही रखना है जितना हमारा गैप है। इस तरह डोरी को नीचे से लाएंगे और ऊपर की तरफ इस तरह निकाल देंगे। सेम इसी तरीके से हमने एंड पॉइंट तक इसको डोरी को लपेटना है इन डोरियों के साथ। सभी जो हमारी लूप लगी हुई हैं उनके ऊपर इससे इस तरह से हमने टोटल जो एक तरफ वाली है वो पूरी निकाल ली है। अब हमने दूसरी तरफ सेम इसी तरीके से यहाँ पे इसको सिल के अटैच कर लेना है। अब हमने इस डोरी को दूसरी तरफ इस तरह से सेम उसी तरीके से, लेकिन एक राइट साइड में जाएगी एक लेफ़्ट साइड में, तो इस तरह से सेम वही तरीका है। और डोरी जो पलट जाती है उसको पलटने ना दें, सीधी रखिए डोरी को और इस तरह से ऊपर से डोरी को लेंगे, नीचे से निकालते हुए और इस तरह निकाल लेंगे। आप इस तरह से ये डिज़ाइन जो है प्लाजो पैंट की मोहरी पे भी बना सकते हैं या फिर आप सूट के सामने वाले घेरे पे भी बना सकते हैं और स्लीव्स पे भी इस तरह से ये डिज़ाइन बना सकते हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है। एंड पॉइंट पे भी इस तरह से जो डोरी है उसको हम स्टिच कर देंगे और एक्स्ट्रा डोरी को हटा देंगे। इसके बाद आप सिंपल इस तरह भी रख सकते हैं या फिर इस तरह से मैं सिंपल प्लेन छोटे मोती लगा रही हूँ, आप बड़े या छोटे साइज़ के जो भी लगाना चाहे लगा सकते हैं। इस तरह से मोती लेंगे और जो जहाँ पे एक दूसरे को डोरी टच कर रही है वहाँ पे इस तरह इसको स्टिच कर देंगे। इससे क्या है, ये फिक्स भी हो जाएगा और ऊपर से जो मोती लग रहा है वो इसकी खूबसूरती भी बढ़ा देगा। इस तरह से हमने मोती को लगा के और नीचे की तरफ स्टिच कर देना है।
बाजू का जो बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बना है। तो इसी तरीके से हमने मोती जो है सभी जो हमारे जॉइंट दिख रहे हैं वहाँ पे हमने इस तरह एक दूसरे को डोरी टच कर रही है वहाँ पे लगा लेने हैं। सभी मोती लगने के बाद जो है बाजू हमारी बहुत ही खूबसूरत तैयार हुई है। ये देखिए इसकी फाइनल लुक है। सो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो उसका तुरंत नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं और किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।